चलिए प्यारे बच्चे, अब हम लोग क्लास टेंथ की, टेंथ क्लास की, टेंथ क्लास Math NCERT के द्विघात समीकरण चैप्टर को, द्विघात समीकरण चैप्टर में हम लोग एक्सरसाइज 4.3 को पढ़ते हैं। जैसा कि प्यारे बच्चों, हम लोग 4.2 में क्वेश्चंस को किए भी थे, वहाँ पे हम लोग कैसे मूल ज्ञात करते हैं उन चीज़ों को हम लोग को सीखे भी थे। चलिए आगे हम लोग पढ़ते हैं एक्सरसाइज 4.3 में सबसे पहले प्यारे बच्चों थ्योरी के रूप में सीखेंगे, थ्योरी के रूप में सीखेंगे सबसे पहले हम लोग कि एक और मेथड होता है। जैसा कि हम लोग पढ़े थे प्यारे बच्चों कि द्विघात समीकरण का हल निकालने के लिए बोलेगा या फिर मूल निकालने के लिए बोलेगा, दोनों बात एक ही होता है। अब चूंकि हल या मूल निकालने का जो मेथड है वो दो दो मेथड है। एक मेथड हम लोग सीख चुके हैं, उस मेथड का नाम क्या है प्यारे बच्चों? उस मेथड का नाम है कि कोई भी अगर समीकरण रहेगा उसको गुणनखंड करके हम लोग उसका x का मान या फिर उसका हल निकालते हैं, तो उसको हम लोग बोलते हैं प्यारे बच्चों गुणनखंड विधि द्वारा x का मान निकालना या फिर गुणनखंड विधि द्वारा हल ज्ञात करना। तो हम लोग वो चीज़ सीख चुके हैं। अब चलिए अब हम लोग आते हैं पूर्ण वर्ग विधि द्वारा। इसका नाम है प्यारे बच्चों पूर्ण वर्ग विधि द्वारा समीकरण का हल, समीकरण का हल। अब की बार हम लोग सीखेंगे कि पूर्ण विधि द्वारा पूर्ण वर्ग बनाकर हम लोग किसी भी समीकरण को कैसे हल करते हैं। प्यारे बच्चों अगर मान लिया कि कोई भी एग्जाम्पल है, प्यारे बच्चों चलिए पूर्ण वर्ग विधि द्वारा किसी भी समीकरण को हल कैसे किया जाता है एक एग्जाम्पल लेते हैं। तो एक एग्जाम्पल पे क्वेश्चन लेते हैं, x square plus four x minus five बराबर जीरो। प्यारे बच्चों ये क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन को हमें हल करना है या फिर मूल ज्ञात करना है किस विधि द्वारा, तो पूर्ण वर्ग विधि द्वारा। प्यारे बच्चों हम लोग पिछले हम लोग सीख चुके हैं कि गुणनखंड विधि द्वारा भी इसका हम लोग निकाल सकते हैं। हालांकि आगे का हम लोग को ज़रूरत पड़ेगा, सीखना है। जैसे कि आप लोग पढ़े होंगे रैखिक समीकरण को सॉल्व करने के लिए प्रतिस्थापन विधि होता है, वज्र गुणन विधि होता है, ये सब सारा विधि होता है। तो हम लोग उसी तरीके से द्विघात समीकरण को सॉल्व करने के लिए एक होता है पूर्ण वर्ग विधि। तो जरा पूर्ण वर्ग विधि को अच्छे से समझिएगा कि पूर्ण वर्ग विधि क्या है। तो सबसे पहले पूर्ण वर्ग विधि में प्यारे बच्चों आपको करना क्या होता है, एक बात ध्यान रखना पड़ता है कि यहाँ x के बगल में क्या है, एक है, कुछ नहीं है तो एक है, तो ये तो पूरा पूरा स्क्वायर है, तो आप इसको लिख दीजिए एक्स का स्क्वायर प्लस अब की बार में आपको जो लिखा जाता है टू, प्यारे बच्चों ये इसके बाद जो एक्स वाला जो टर्म है उसको यहाँ वाला प्लस है तो प्लस लिखेंगे, अगर यहाँ माइनस रहता प्यारे बच्चों तो यहाँ पे माइनस लिखते हैं। अब यहाँ पे जो टू है वो अपने मन से लिखा जाता है और फिर इन टू यहाँ वाला जो एक्स है उस एक्स को भी डालते हैं, यहाँ वाला जिसका स्क्वायर होता है उसको एक्स को भी डालते हैं इन टू। अब बी रख रखना है यहाँ पे, यहाँ पे बी रखना है, टू ए बी होता है। हम इसको फॉर्म बनाना चाह रहे हैं, ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus two A B plus B square. तो यहाँ पे टू एक्स का एक्स हो गया। अब यहाँ पे एक और चीज़ क्या रखेंगे कि टोटल फोर एक्स बन जाएगा, तो यहाँ पे टू रखना पड़ेगा, टू टू जा फोर एक्स। और जितना आप यहाँ अपने तरफ से सोचना है, टू एक्स की जगह पे एक्स हो गया और यहाँ पे टू, तो टू टू जा फोर एक्स। अब जो यहाँ पे अपने तरीके से टू लगाए हैं ऐसा सोचकर फोर एक्स लाने के लिए, अब इसी टू का होल स्क्वायर करना है, हो गया। अब उसके बाद माइनस पाँच का स्क्वायर बराबर ये वाला जो टू का स्क्वायर लिखे हैं ये भी अपने खुद से ही लिखे हैं, इसलिए इधर भी जीरो का जीरो और वो चीज़ इधर भी लिख देंगे, यानी कि ये वाला जो चीज़ है प्यारे बच्चों ये वाला दोनों तरफ लिखा जाता है जो टू का स्क्वायर करते हैं। अब चलिए इसको लिख सकते हैं एक्स का square plus two x two, यानी कि टू ए बी बन रहा है प्लस टू का स्क्वायर। अब इधर में माइनस पाँच है प्यारे बच्चों, ये माइनस पाँच है। अब ये माइनस पाँच अगर उधर जाएगा तो क्या बनेगा, दो का स्क्वायर कितना होगा चार, और ये माइनस में है उधर जाएगा तो पाँच। प्यारे बच्चों आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे x A square plus two A B plus B square का होता है ए प्लस बी का होल स्क्वायर। उसी तरह से यहाँ पे आप देखिए तो एक्स के जगह पे ए है, टू ए, ए के जगह पे एक्स है और बी के जगह पे टू है, तो A square plus two A B plus B square. तो यहाँ पे हम आप ए प्लस बी का होल स्क्वायर लिखिएगा तो यहाँ ए के जगह पे एक्स है और बी के जगह पे टू है, तो एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर बराबर कितना प्यारे बच्चों, चार और पाँच नौ। हम लोग जानते हैं प्यारे बच्चों कि इधर जो स्क्वायर है इधर हटता है तो इधर रूट चढ़ जाता है, तो एक्स प्लस टू बराबर रूट अंडर नौ, और रूट अंडर का वैल्यू क्या आता है प्यारे बच्चों, रूट का जब भी वैल्यू आता है तो एगो प्लस में आता है और माइनस में आता है, याद रखिएगा। जैसे रूट नाइन का तो नाइन का वर्गमूल तो तीन होता है, लेकिन इसको आंसर करेंगे प्लस माइनस में, तो यहाँ नौ का वर्गमूल हो जाएगा तीन। इसीलिए प्यारे बच्चों एक बार लेंगे पॉजिटिव वैल्यू, यानी कि एक बार लेंगे धनात्मक मान, धनात्मक मान, और एक बार लेंगे ऋणात्मक मान।
तो धनात्मक मान लेंगे तो x प्लस टू बराबर हो जाएगा प्लस तीन और x प्लस टू बराबर हो जाएगा माइनस तीन, जब ऋणात्मक लेंगे तब। अब यहाँ पे x का वैल्यू निकाल लीजिए, इधर प्लस टू है, उधर जाएगा तो माइनस टू, इसलिए x बराबर आ जाएगा एक। और यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे प्लस टू है, उधर जाएगा तो माइनस टू, x बराबर माइनस थ्री और माइनस टू, ये हो जाएगा माइनस पाँच। यानी कि प्यारे बच्चों, हम ये बोलना चाह रहे हैं कि कोई भी समीकरण रहे, आपको दो फार्मूला का यूज करना है, यानी कि a प्लस बी का whole square, a square plus two A B plus B square, या फिर एक और फार्मूला a माइनस बी का whole square, a square minus two A B plus B square. प्यारे बच्चों, यही दोनों फार्मूला पे तोड़ना है, इसी को बोलते हैं पूर्ण वर्ग विधि। यानी कि ऐसा अगर आप तोड़ लेते हैं तब हम लोग इसी प्रोसेस को, इसी प्रक्रिया को बोलते हैं पूर्ण वर्ग विधि द्वारा हल निकालना। यानी कि कोई भी क्वेश्चन रहे, हमें क्या करना रहता है, पूर्ण वर्ग विधि द्वारा सॉल्व किया जाता है। चलिए एक और समझने के लिए एक और एग्जाम्पल लेते हैं प्यारे बच्चों। अब उस एग्जाम्पल को हम लोग जरा ऐसे समझते हैं। सवाल ये है, क्वेश्चन ये है कि आप पूर्ण वर्ग विधि द्वारा three x square minus five x plus two बराबर जीरो। प्यारे बच्चों, आप यहाँ पे ये देख पा रहे होंगे कि ऐसे सवालों में आप यहाँ एक्स स्क्वायर के पहले क्या है, तीन, तो तीन तो किसी का स्क्वायर नहीं होता है। देखिए स्क्वायर किसका किसका होता है, यहाँ एक रहता तब एक का स्क्वायर होता, यहाँ अगर चार रहता तब हम इसको दो का स्क्वायर लिख सकते थे। यहाँ अगर प्यारे बच्चों नौ रहता तब हम लोग क्या करते, तीन का स्क्वायर लिखते हैं, लेकिन यहाँ तीन जो होता है किसी का स्क्वायर नहीं होता है। तो अब आपको दिमाग लगाना पड़ेगा कि यहाँ पे क्या रहता तो हम लोग इसको स्क्वायर कर सकते थे। तो तीन का टेबल पढ़िए, तीन एकम तीन होता है, तो तीन तो ऑलरेडी नहीं है, उसका उसका पूरा पूरा वर्गमूल नहीं निकलेगा। तो अब तीन का दूसरा बार का टेबल पढ़िए, तीन दूना का छः, तो छः भी पूरा पूरा वर्गमूल नहीं निकलता है। अब तीन तिरी के नौ, तो नौ जो है पूरा पूरा वर्गमूल निकल जाता है। इसलिए प्यारे बच्चों हम लोग इसीलिए यहाँ पे लिखेंगे कि तीन से दोनों तरफ गुना करने पर, यानी कि अगर सवाल में अगर एक्स स्क्वायर के पहले ऐसा मान दे जिसका पूरा पूरा वर्गमूल नहीं निकले, तब आपको अपने से सोच के कि कितना से दोनों तरफ गुना किया जाए कि यहाँ वाला पूर्ण वर्ग बन जाए। यानी कि जैसे मान लिया कि यहाँ चार एक्स स्क्वायर रहता तो चार तो खुद है टू एक्स का स्क्वायर, तो यहाँ टू का उस पर तोड़ देते, लेकिन यहाँ पे क्या है प्यारे बच्चों, थ्री एक्स स्क्वायर, तो थ्री एक्स स्क्वायर है तो इसीलिए हम लोगों को दोनों तरफ कितना से गुना करना पड़ रहा है, तीन से। तो चलिए इधर इसको तीन से गुना कीजिएगा तो तीन तरीके नौ एक्स स्क्वायर, माइनस का तो माइनस रहेगा। अब पाँच को भी तीन से गुना कीजिए तो पाँच तिहाई पंद्रह एक्स, दो को भी तीन से गुना कीजिए तो छः बराबर जीरो को भी तीन से गुना कीजिए तो जीरो, क्योंकि जीरो को किसी संख्या से गुना करते हैं तो कितना आता है, जीरो आता है। चलिए अब आप आराम से इसको लिख सकते हैं। अब तो आ गया ना नौ एक्स का स्क्वायर, तो नौ एक्स का स्क्वायर को कितना का आप स्क्वायर लिख सकते हैं, थ्री एक्स का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा आपका ए का मान, ठीक है, थ्री एक्स का होल स्क्वायर लिख दिए तो ये हो जाएगा ए का मान। फिर यहाँ वाला माइनस है प्यारे बच्चों, तो फिर आपको लिखना है माइनस। फिर हम आपको बताए हैं कि टू जो है अपने तरफ से देना है, टू आप अपने तरफ से लिख लीजिए। अब जिसका स्क्वायर है, किसका स्क्वायर है भाई ये थ्री एक्स का, तो इन टू में आप थ्री एक्स लिख दीजिए, ठीक है, थ्री एक्स है तो थ्री एक्स लिख दीजिए इन टू। अब प्यारे बच्चों यहाँ पे आपको सोचना पड़ेगा कि यहाँ पे क्या लिखा जाए कि पंद्रह एक्स आ जाए, तो जरा हम अब करके दिखाते हैं। अभी है क्या प्यारे बच्चों, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लाना है हमको पंद्रह एक्स, ठीक है, पंद्रह एक्स लाना है हमें, है क्या, तो दो गुना तीन एक्स है। अब यहाँ पे कितना कर दे, यहाँ पे कितना रख दे कि यहाँ पे पंद्रह हो जाए, तो एक्स तो एक्स ऑलरेडी है। तो यहाँ पे सबसे पहला बात कि पंद्रह लाने के लिए कुछ बट्टा में भी सोचना पड़ेगा। देखिए पाँच बटा अगर दो रख देते हैं तो दो से दो कट जाता है और पाँच तिहाई पंद्रह एक्स भी हो जाता है। यानी कि यहाँ पे हमें तीन चीज़ चाहिए, टू ए बी चाहिए। अब यही बी के बारे में प्यारे बच्चों आपको सोचना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि पूरा पूरा एक नंबर ही है, बट्टा में भी हो सकता है। जैसे यहाँ रख दिए पाँच बटा दो, देखिए पाँच बटा दो रखने से दो और दो कैंसिल हो जाता है और पाँच तिहाई पंद्रह, एक्स का एक्स बच रहा है। यानी कि आपको यहाँ पे क्या रखना है, यानी कि टू तो लिखना लिखना है पक्का, ए कहाँ से आएगा तो जिसका स्क्वायर होता है उसको ए, और इसके बारे में प्यारे बच्चों सोचना पड़ता है कि यहाँ पे क्या रखा जाए। अब आप सोच लिए कि यहाँ पे फाइव बाई टू रख दिए तो प्लस में फिर जितना आप सोचे हैं उसका स्क्वायर रख दीजिए। हम फाइव बटा टू सोचे तो आप फाइव बटा टू का स्क्वायर कर दीजिए। फिर सवाल में प्लस छः है तो प्लस छः उतारिए, बराबर यहाँ पे भी जीरो करिए तो जीरो है तो जीरो और प्लस फाइव बटा दो का होल स्क्वायर। उसके बाद करना क्या है प्यारे बच्चों, यानी कि स्क्वायर तक के ये वाला जो स्क्वायर है उसको एक तरफ रखिए तो थ्री एक्स का whole square minus two A B, B मतलब five by two plus five by two के होल स्क्वायर, यहाँ तक लिख दिए।
अब करना क्या है, ये वाला प्लस छः उधर जाएगा तो माइनस में छः होगा, तो यहाँ पे अब इसको तोड़ दीजिए, राइट साइड वाला जो स्क्वायर है तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस, नीचे दो का स्क्वायर चार, अभी प्लस में है उधर जाएगा तो माइनस में छः। तो इस तरीके से आप, आप देखिएगा तो बराबर के इस साइड वाला फार्मूला पे टूट रहा है, A square minus two A B plus B का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे आप इसको लिख सकते हैं three x minus five by two का होल स्क्वायर। क्यों प्यारे बच्चों, इसलिए क्योंकि यहाँ पे माइनस है तो यहाँ पे माइनस का होल स्क्वायर हो जाएगा, ए के जगह पे थ्री एक्स और बी के जगह पे फाइव बाई टू, तो माइनस होल स्क्वायर हो गया बराबर। यहाँ पे बट्टा एक लिख सकते हैं। अब चार और एक का एलसीएम कितना होगा, चार, चार से ये कितना बार में कटेगा, एक बार में, कितना होगा यहाँ पे पच्चीस माइनस ये कितना बार में कटेगा, चार बार में, छः चौका चौबीस। तो प्यारे बच्चों अगर आप देख पा रहे होंगे तो three x minus five by two का होल स्क्वायर बराबर यहाँ कितना आ रहा है, पच्चीस में से चौबीस गया तो एक बटा में चार। अब प्यारे बच्चों हम लोग जानते हैं कि अगर यहाँ स्क्वायर रहता है तो स्क्वायर को हटाते हैं तो इधर रूट चढ़ जाता है, तो यहाँ हो जाएगा थ्री एक्स माइनस फाइव बटा टू, जब स्क्वायर इधर से हम हटा दिए तो इधर रूट चढ़ गया एक बटा में चार। अब यहाँ से आप देख पा रहे होंगे three x minus five by two बराबर एक बटा चार का वर्गमूल कितना हो जाएगा, तो एक का तो वर्गमूल एक हो जाएगा और चार का वर्गमूल दो होगा। लेकिन प्यारे बच्चों किसमें, तो प्लस माइनस में। जब भी वर्गमूल होता है उसको हटाएंगे, वर्गमूल का पूरा पूरा निकाल के प्लस माइनस देता देना होता है। फिर आप कैसे लिखिएगा, तो फिर आप इसको यूज करते हुए ऐसे लिख सकते हैं प्यारे बच्चों, दो पार्ट में तोड़िएगा यहाँ से, यहाँ के बाद अगर दो पार्ट में तोड़ेंगे यानी कि ऐसे देख पा रहे होंगे, एक बार प्लस आया है बाई टू, एक बार माइनस वन बाई टू, तो यहाँ पे आप घनात्मक मान लीजिएगा, घनात्मक मान लेने पर यहाँ लिख दीजिएगा ऋणात्मक मान लेने पर, तो यहाँ घनात्मक मान लेने पर, यहाँ ऋणात्मक मान लेने पर, तो यहाँ घनात्मक मान लीजिएगा तो हो जाएगा थ्री एक्स माइनस फाइव बट्टा चार बराबर धनात्मक माने खाली प्लस में लेना है वन बाई टू, तो यहाँ प्लस वन बाई टू ले लिए। अब थ्री एक्स बराबर यहाँ माइनस में पाँच बटा चार है, उधर जाएगा तो हो जाएगा प्लस में पाँच बटा चार, तो यहाँ हो जाएगा थ्री एक्स बराबर दो और चार का एलसीएम कितना होगा प्यारे बच्चों, दो और चार का एलसीएम चार, और दो से कितना बार में कटेगा, दो बार में, तो दो दूना का चार प्लस यहाँ हो जाएगा पाँच, यानी कि थ्री एक्स बराबर सात बटा में चार। और प्यारे बच्चों यहाँ एक्स का वैल्यू निकालना है, तो एक्स का वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो यहाँ पे तीन गुना में है तो तीन भागा में आ जाएगा, तो तीन जैसे ही भागा में आ जाएगा सात बटा चार गुना तीन, यानी कि सात बटा ये हो जाएगा बारह, यानी कि एक आ जाएगा सात बटा में बारह। अच्छा, फिर अगर बात किया जाए तो यहाँ पे कितना बच जाएगा, सॉरी यहाँ पे देखते हैं गलती तो नहीं ना हुआ है, वन बाई टू प्लस में हो गया पाँच बटा चार, दो और चार का एलसीएम चार, दो दूना का चार और चार का हम सात बटा चार और तीन है, बहुत बढ़िया है। अब ऋणात्मक मान लेने पे अगर इसका ऋणात्मक मान लेंगे प्यारे बच्चों तो क्या बनेगा, थ्री एक्स माइनस पाँच बटा, सॉरी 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 यहाँ पे गलती हो गया, पाँच बटा दो है ना यहाँ पे, चार नहीं पाँच बटा दो, तो यहाँ पे आप बच्चों यहाँ पे सुधार कर लीजिएगा, पाँच बटा दो लिख के बनाइएगा यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे दो दो का एलसीएम दो हो जाएगा और पाँच और एक मिलके हो जाएगा छः, तो छः बटा दो यानी कि तीन, तीन आ जाएगा, तीन आ जाएगा और तीन से तीन को डिवाइड कर देंगे तो एक आ जाएगा, यानी x का वैल्यू कितना आ गया वन। अब आप देख पा रहे होंगे कि जब माइनस लेंगे तो यहाँ हो जाएगा three x minus five by two बराबर कितना, तो माइनस एक बटा में दो। अब माइनस एक बटा दो हुआ, अब ये माइनस जब उधर जाएगा प्यारे बच्चों तो क्या बनेगा, थ्री एक्स बराबर माइनस एक बटा दो और प्लस में पाँच बटा दो, ये माइनस था उधर गया तो प्लस हो गया। अब दो और दो का एलसीएम दो और यहाँ पे कितना बच गया माइनस एक प्लस पाँच, तो पाँच और एक मिलके हो गया चार बटा में दो और दो दूना का चार, तो थ्री एक्स बराबर हो जाएगा टू, इसलिए एक्स का मान निकाल दीजिएगा, तीन इधर भागा में चल जाएगा तो यहाँ हो जाएगा टू बटा में थ्री। तो प्यारे बच्चों इसी को हम लोग बोलते हैं पूर्ण वर्ग विधि द्वारा किसी भी समीकरण को हल करना। यानी कि पूर्ण वर्ग विधि में आपको कुछ दिमाग लगाना पड़ेगा, हमेशा दिमाग लगाकर यही आपको काम करना पड़ेगा कि कैसे भी करके ये वाला फार्मूला पे तोड़ दें, ए प्लस बी के होल स्क्वायर पे या फिर ए माइनस बी के होल स्क्वायर पे इसको तोड़ दें। चलिए तो अब आपको हम कुछ क्वेश्चन देते हैं, अब कुछ क्वेश्चंस आपको करना है। तो चलिए आपको होमवर्क्स के तौर पे कुछ क्वेश्चन देते हैं जिसको आप पूर्ण वर्ग विधि द्वारा सॉल्यूशन करेंगे, गुणनखंड विधि द्वारा नहीं, पूर्ण वर्ग विधि द्वारा आप सॉल्व करके आंसर भेजेंगे। तो पहला क्वेश्चन लिखा जाए, two x square minus five x plus three बराबर जीरो। प्यारे बच्चों यहाँ पे देख पा रहे होंगे टू एक्स स्क्वायर है तो टू तो किसी का स्क्वायर नहीं होता है, तो आप करेंगे क्या, दोनों तरफ दो से गुना करेंगे तो यहाँ हो जाएगा दो दूना का चार एक्स स्क्वायर, और चार एक्स स्क्वायर को आप टू एक्स का होल स्क्वायर लिख दीजिएगा। तो इस तरीके से एक क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन लिखा जाए, three x square Three x square minus five x minus five x plus two बराबर ज़ीरो। ये दूसरा क्वेश्चन हो गया। अच्छा फिर एक और काम करते हैं, तीसरा क्वेश्चन लिख लिया जाए। Third question, four x square plus three x plus five बराबर ज़ीरो। तो प्यारे बच्चों ये तीन क्वेश्चन है, एक और क्वेश्चन दे देते हैं, चौथा क्वेश्चन, पच्चीस सॉरी पच्चीस नहीं, पाँच एक्स स्क्वायर, पाँच x square minus six x minus two बराबर ज़ीरो। प्यारे बच्चों ये चार क्वेश्चन है और चारों क्वेश्चन को पूर्ण वर्ग विधि द्वारा सॉल्यूशन करके मैंने एक्स का मान निकाल के आपको दिखाना है। आपको कुछ नहीं करना है। अगर मान लिया कि ये दो है तो दोनों तरफ दो से गुना कर दीजिएगा, ये तीन है तो दोनों तरफ तीन से गुना कर दीजिएगा ताकि यहाँ नौ बन जाएगा। यहाँ चार है प्यारे बच्चों तो चार ऑलरेडी जो होता है टू एक्स का स्क्वायर होता है, तो इसको कुछ नहीं करना है, गुना उना इसमें नहीं करना है, इसमें डायरेक्ट अपना दिमाग लगाना है। अच्छा ये पाँच एक्स स्क्वायर है तो दोनों तरफ किससे गुना करेंगे, पाँच से गुना करेंगे ताकि यहाँ पे पच्चीस बन जाए और पच्चीस का फिर हम लोग पाँच एक्स का होल स्क्वायर कर लेते हैं। तो ये क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, चार क्वेश्चन, आप बिल्कुल इन क्वेश्चंस को ज़रूर से ज़रूर बनाकर आप सेंड कीजिए हमें ग्रुप में, और फिर हम देखते हैं कि कितने लोगों को पूर्ण वर्ग विधि समझ में आया है और बाकी जिन लोगों को नहीं आया है तो जिन लोगों का सही होगा उसको देखकर आप उनका हिंट्स लेकर समझने का प्रयास कीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले क्लास में, अगले वीडियोज में आगे के क्वेश्चंस को समझेंगे। और अभी तो हम लोग पूर्ण वर्ग विधि द्वारा सीख रहे थे ना, एक सूत्र भी है इसको निकालने के लिए, तो अगले दिन हम लोग उसको सूत्र भी सीखेंगे जिसको बोलते हैं प्यारे बच्चों द्विघात सूत्र। तो आज के क्लास को यहीं तक एंड करते हैं प्यारे बच्चों, फिर मिलते हैं अगले क्लास में। धन्यवाद।